देश में एक बार फिर से समान नागरिक संहिता की चर्चा छिड़ गई है। देश के गृह मंत्री अमित शाह कोल्हापुर में थे और उन्होंने कहा कि यूनिफॉर्म सिविल कोड की तरफ केंद्र सरकार कदम आगे बढ़ा रही है। हमारे साथ all India Muslim personal law board के संस्थापक सदस्य मोहम्मद सुलेमान साहब हैं, उनसे बात कर लेते हैं। सुलेमान साहब, एक बार फिर से समान नागरिक संहिता को लेकर के चर्चा होने लगी है।
देखिए, भाजपा और उसके गृह मंत्री पूर्व अध्यक्ष अमित शाह जी हों या उनके और कार्यकर्ता हों, सांसद विधायक हों, वो इन्हीं कामों पे लगा दिए गए क्योंकि जो देश के ज्वलंत बिंदु हैं उनके संबंध में वो कुछ करने में गंभीर नहीं है या करने की क्षमता नहीं उनके अंदर कि लोगों के स्वास्थ्य, शिक्षा और रोजगार के बारे में सोचें, इन बिंदुओं को सब एड्रेस करें तो फिर जाहिर है उन्हें दूसरे बिंदु क्रिएट करने पड़ेंगे। तो ये उनका क्रिएशन है इस तरह का। आप जानते हैं कि ये
नहीं, वो कह रहे हैं कि काफ़ी गंभीरता से आगे बढ़ा जा रहा है।
हाँ ठीक है, गंभीरता से कितना बढ़ रहे हैं, जो ज्वलंत समस्याएं हैं, बिंदु हैं, उस पर कितना गंभीरता से बढ़ रहे हैं, कितने गंभीर हैं देश हित में, नौजवानों के हित में, ये तो देश देख रहा है। लेकिन चूंकि उन्हें हर बिंदु पर, हर इश्यू पर हिंदू मुस्लिम करना है, लेकिन ये यूनिफॉर्म सिविल कोड का मामला हिंदू मुस्लिम का मामला नहीं है। एक्चुअली हमारा देश जो है वो विविधाओं का देश है, डाइवर्सिटीज़ का देश है, और हमारे देश की तमाम सामाजिक इकाइयों के सांस्कृतिक जो उनकी विरासत है उसका संरक्षण हमारा संविधान करता है मौलिक अधिकारों के अंतर्गत। आर्टिकल 19 जो है इसका प्रोटेक्शन करता है। दूसरी बात यह है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड का जहाँ तक मामला है, देश में आईपीसी यूनिफॉर्म है, देश में सिविल के तमाम और मैटर यूनिफॉर्म है, सिर्फ चंद बिंदु जो अलग अलग समाज की इकाइयों के अपने कस्टमरी लॉज, फैमिली लॉज के हिसाब से होते हैं, जिनके पारिवारिक मामले चलते हैं, निकाह है, शादी है, जुदाई है, ठीक है, या विरासत के तकसीम के मामलात हैं, या वक्फ के मामलात हैं। ये चंद चीज़ें हैं ऐसी जो समाज की मुस्लिम इकाई या क्रिश्चियंस या और लोग उसका संरक्षण प्राप्त किए हुए हैं संवैधानिक, लेकिन वो जानते हुए कि संवैधानिक तौर पर संभव नहीं है और सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा कभी छेड़छाड़ करवाना चाहते हैं, कभी अपने लोगों को लगा देते हैं, उनके द्वारा करवाना चाहते हैं। लेकिन देश की जो बड़ी इकाई है अल्पसंख्यकों मुस्लिम, वो इसको समझ रही है, इसलिए उसकी जिम्मेदारी भी ज़्यादा होती है कि और छोटी छोटी सामाजिक इकाइयाँ हैं उनसे भी हम डायलॉग कर रहे हैं, संवाद कर रहे हैं, समाज के तमाम वर्गों से संवाद कर रहे हैं कि देश हित में यूनिफॉर्म सिविल कोड नहीं है। हमारे देश में जो तमाम सामाजिक इकाइयाँ हैं उनके पारिवारिक कानून का संरक्षण होना चाहिए।
बोर्ड का रुख क्या है इस मामले में?
बोर्ड का तो स्टैंड शुरू से आज तक यही है कि हम civil common uniform civil code को देश हित में नहीं समझ, सही नहीं समझते। अभी जो पाँच फरवरी को हमारी कार्यकारिणी की मीटिंग हुई, इसमें पुनः हमने निर्णय लिया कि हम देश के समाज के बीच में जाएंगे, तमाम इकाइयों से संपर्क करेंगे, संवाद करेंगे, राजनीतिक, सामाजिक, सांस्कृतिक तमाम व्यक्तियों से, महापुरुषों से संवाद करेंगे और सबको हम एक साथ खड़ा करने की कोशिश करेंगे।
अब जिस तरीके से बयान गृह मंत्री का आया है, उसके बाद क्या आप लोगों का रुख होने जा रहा है, क्या करेंगे आप लोग?
हम तो पहले से ही जानते हैं कि वो शरारत 2024 चुनाव के पहले करेंगे और वो चूंकि उनके सामने, जैसा मैंने कहा, उनके
इसे शरारत मानते करार देते हैं आप?
शरारत मानता हूँ मैं, इसलिए कि ये चीज़ें ऐसी हैं जो अनावश्यक छेड़छाड़ की हैं, इनकी आवश्यकता नहीं है। जानबूझकर सत्ता में बैठे लोग कर रहे हैं, शरारतन कर रहे हैं, लोगों को बिला वजह उनको दूसरी दिशाओं में मोड़ने के लिए।
मकसद क्या है?
Communal social division, social division, communal division, सांप्रदायिक डिवीजन करके वो फ़ायदा उठाना चाहते हैं। लेकिन यूनिफॉर्म सिविल कोड का कोई स्वरूप उनके सामने स्पष्ट नहीं है। वो जानते हैं जब यूनिफॉर्म सिविल कोड की हम बात करेंगे तो जाहिर है उसमें या तो ब्राह्मणों द्वारा एक प्रदत्त नियमावली है वो करेंगे, जिसके विरुद्ध में बहुत से जो हिंदू समाज में जिनको जोड़ते हैं बुद्धिस्ट को, वो भी उसके विरुद्ध खड़े हैं, वो भी उसको नहीं मानते हैं, उनके तरीक़ेकार को नहीं मानते हैं, न सेपरेशन के कानून को मानते हैं, न स्वयंवर विवाह के उस कानून को मानते हैं। हमारे देश के लिंगायत एक सात आठ करोड़ की आबादी है, वो भी इसको नहीं मानती है। तमाम कबाइल हैं वो नहीं मानते हैं। क्रिश्चियन के शादी का और अलग होने का तरीका अलग है, उनकी सिमेट्रीज की व्यवस्था का इंतज़ाम करने का अलग तरीका है। इस तरह मुस्लिम्स का है। देश की बहुत बड़ी आबादी ऐसी है जो यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में एक संशय, एक शक की निगाह से देखती है उसको।
स्थिति स्पष्ट होनी चाहिए कि आप लोग मांग करते हैं?
जी, क्या लाना चाहते भाई? लॉ कमीशन को उन्होंने उनसे ओपिनियन मांगा, उन्होंने कहा नहीं, ला यूनिफॉर्म सिविल कोड व्यवहारिक नहीं है देश के लिए, उनका भी ओपिनियन आ गया।
आप लोग मांग कर, मांग करते हैं क्या?
क्या चीज़
आप लोग मांग करते हैं कि स्थिति को स्पष्ट होना चाहिए कि
व्यवहारिक क्या है उनके समक्ष, क्या कोड लाना चाहते हैं, क्या कोडिफिकेशन हो सकता लाएं, लॉ कमीशन के माध्यम से बेहतर होगा लाएं, लॉ कमीशन को सामने लाएं, उसमें डिबेट होना चाहिए। लोकतंत्र में हर चीज़ डिबेट से तय होना चाहिए, उसमें संवाद होने चाहिए। इसी संवाद की आ, को हम त्वरित करने, समाज में समाज को आगे बढ़ाने के लिए हम खुद कोशां हैं, हम अपनी तरफ से कोशिश कर रहे हैं।
पर्सनल बोर्ड में इस संबंध में कमेटियां भी बनाई है। क्योंकि सरकार ने बड़ी कुटिलता से स्टेट लेवल पे कमेटियां बना दी इस काम करने के लिए या इस काम को आगे बढ़ाने के लिए, तो हमने भी स्टेट लेवल की कमेटियां बना दी है कि हम समाज में सब बात करेंगे, समाज के लोगों से संपर्क करेंगे, जागरूक करेंगे कि ये किस प्रकार संवैधानिक अधिकारों के विरुद्ध है।
क्या कमेटियां एक्टिव हो गई हैं, बात करना शुरू कर दिया, समाज के बीच जाना शुरू कर दिया है?
अभी नहीं, अभी नहीं हुआ है, हो जाएगा। अभी पाँच फरवरी को मीटिंग हुई थी, कमेटियां बन गई हैं, उसके बाकायदा उसका जो मैकेनिज़्म है वो मैकेनिज़्म हमारे बोर्ड का जो केंद्रीय कार्यालय है वो भेजेगा, भेजने वाला है। अभी हम दो दिन तीन चार दिन से सफ़र पे थे तो हम मेल नहीं देख पाए, मेल भी देखते हो सकता आ गया हो, तो उसके ही हम गाइडलाइंस पर जो मार्गदर्शन होगा उसके अनु, अनुसार हम लोग संवाद करेंगे।
बिल्कुल, देखिए यूनिफॉर्म सिविल कोड की एक बार फिर से चर्चा हुई है। गृह मंत्री अमित शाह का बयान आया और उसके बाद all India Muslim personal law board का साफ तौर पे यही कहना है कि जो उनका पुराना स्टैंड था उसी स्टैंड पर वो कायम है और यूनिफॉर्म सिविल कोड देश हित में नहीं है। इसके साथ ही पर्सनल लॉ बोर्ड ने अपनी कमेटियों का गठन किया है और वो समाज के बीच, लोगों के बीच जाकर ये मैसेज देने की कोशिश करेंगे कि समान नागरिक संहिता को देश में लागू नहीं किया जाना चाहिए। कानपुर से कैमरामैन पंकज निगम के साथ रतीश त्रिवेदी, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।